नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोग को जीविका के समूह के मीटिंग में ऋण वापसी पर चर्चा यानी ऋण वापसी पर एजेंडा जो होता है उसको किस प्रकार लिखना चाहिए इसके बारे में बताएंगे। दोस्तों, समूह में कई प्रकार के ऋण जो है सदस्यों को दिया जाता है, जैसे icf का ऋण हो गया जो वीओ के द्वारा दिया जाता है, सामान्य ऋण हो गया जो वीओ के द्वारा दिया जाता है और समूह में जाता है और समूह के बाद जो है सदस्यों को दिया जाता है। फिर एचआरएफ का ऋण भी सदस्यों को दिया जाता है, आरएफ का ऋण भी सदस्य को दिया जाता है। तो इतने सारे ऋण हैं जो सदस्यों को दिया जाता है। अब किसी मीटिंग के समय सभी सदस्य जो है पैसे लेकर जब जमा करने आते हैं, जैसे icf हो गया, ccl बैंक ऋण हो गया, सभी सदस्य जब जमा करने आते हैं तो सारे पैसे जो है इकट्ठा करके जो है एक ही साथ लिख दिया जाता है, जिस कारण से कई प्रकार की समस्याएं बाद में आती है। जैसे अगर बाद में हिसाब करना हो तो हिसाब नहीं हो पाता है, क्योंकि सारा पैसा जो इकट्ठा करके एक ही जगह जोड़ के लिख दिया जाता है, जिससे पता नहीं चलता है कि कौन सा पैसा किसके द्वारा दिया गया और कितना दिया गया है। तो उसको कैसे लिखेंगे, जो कोई भी आगे आके register जो है देखेगा तो कहेगा कि नहीं अच्छा से लिखा हुआ है, जिसमें सभी प्रकार के ऋण जो है अलग-अलग लिखा गया है और अच्छी तरह से उसको समझ भी आ जाए देखने वाले को। तो कैसे इसको लिखेंगे तो देखते हैं दोस्तों, इसको लिखना कैसे है। तो आपको ऋण वापसी चर्चा के अंतर्गत सभी प्रकार के अलग-अलग जो ऋण होते हैं उसको अलग-अलग लिख लेना है। जैसे यहाँ पे ccl बैंक ऋण जो है ये वापसी करने के लिए दो दी दी आई है, तो इसमें क्या लिखना है इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे आज के बैठक में, यहाँ पे देख लीजिए, आज के बैठक में सीमा देवी और चमेली देवी के द्वारा ccl बैंक ऋण वापस किया गया, जिसका विवरण निम्न प्रकार है। अब इसको निम्न प्रकार यानी नीचे में जो इसका सारा विवरण जो है दोनों दीदी के द्वारा जो दिया गया उसका सारा विवरण रहेगा, जिसमें सदस्य का नाम, तो सदस्य के नाम में सीमा देवी और चमेली देवी के द्वारा कौन सा ऋण दिया गया है, ccl ऋण यानी कि बैंक ऋण जो है वापस किया गया है आज। और उसमें मूलधन कितना दिया गया है, दो हज़ार रुपया, और चमेली देवी के द्वारा पच्चीस सौ रुपया मूलधन दिया गया। एक मूलधन का ऑप्शन आ गया। फिर ब्याज का आता है, तो सीमा देवी ने दो सौ रुपया ब्याज जमा किया और चमेली देवी ने एक सौ पचास रुपया ब्याज किया है। और कुल जो दोनों मिला करके यहाँ पे दो हज़ार और दो सौ बाईस सौ रुपया जमा किया और चमेली देवी जो है पच्चीस सौ एक सौ पचास मिला के छब्बीस सौ पचास रुपया जमा किया। अब जो है सीमा देवी के पास बकाया राशि जो हो गया आपको अट्ठारह हज़ार बच गया है और चमेली देवी के द्वारा, चमेली देवी के पास जो है बकाया राशि बारह हज़ार पाँच सौ रुपया बच गया है। तो इसी तरह दोस्तों आपको कॉलम बना लेना है जिसमें सदस्य का नाम, ऋण का प्रकार, मूलधन, ब्याज, कुल राशि और बकाया राशि, जिससे आपको पता चले कि किस प्रकार का ऋण वापस करने आई है और कौन सी महिला कितना मूलधन, कितना ब्याज दे रही है, कितना बकाया है, इस तरह से पता चल जाएगा। उसी प्रकार जब कोई महिला उसी समूह में, उसी बैठक में अगर icf का पैसा लेगा लेकर के चले आएगा तो उसको कैसे लेना है? तो ऋण वापसी पर चर्चा के एजेंडा में एक नंबर में क्या डाल दिए, बैंक ऋण पर। फिर दूसरे नंबर में हम क्या लिख लेंगे, icf rin wapsi पर, ठीक है। तो इसमें जो देख रहे हैं आप, आज के बैठक में, आज के बैठक में प्रेमा देवी, ठीक है, प्रेमा देवी और सोनमती देवी के द्वारा icf ऋण वापस किया गया, जिसका विवरण निम्न प्रकार है, ठीक है। और इस राशि को ग्राम संगठन में भेजा जाएगा। तो हम लोग जानते ही हैं कि icf का राशि कहाँ से आता है, ग्राम संगठन के द्वारा दिया जाता है समूह को, और पुनः जो है समूह ग्राम संगठन को वापस कर देता है, ठीक है। तो आज जो है, आज के बैठक में प्रेमा देवी यानी सदस्य का नाम में प्रेमा देवी और सोनामती देवी के द्वारा icf का ऋण यानी ऋण का प्रकार क्या हो गया, icf हो गया, कि पैसा वापस करने आए हैं, जिसमें से उन्होंने एक हज़ार रुपया मूलधन और ब्याज जो है सौ रुपया दिया, और सोनामती देवी ने पंद्रह सौ मूलधन और ब्याज जो है एक सौ पचास रुपया दिया। टोटल जो है यहाँ पे पच्चीस सौ हो गया, ब्याज भी टोटल दो सौ पचास हो गया, ठीक है। कुल यहाँ पर कर दिया गया है दोनों को जोड़ करके, और उनके पास जो बकाया राशि रह गया है icf का, वो नौ हज़ार रुपया जो है वो प्रेमा देवी के पास बच गया है, और पैंतालीस सौ रुपया जो है सोनामती देवी के पास अब बकाया राशि बचा हुआ है। तो इस प्रकार icf का बना लेंगे, ठीक है। अगर आपको लगता है कि इसमें और कुछ ऐड किया जा सकता है तो इसमें आगे कॉलम बना करके इसमें ऐड कर सकते हैं, जो आपको एक्स्ट्रा अगर कुछ लिखना है तो इसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार अगर आपको एचआरएफ का भी उसी बैठक में अगर H R H R F का ऋण लेके आ गई कोई दीदी, यानी कोई सदस्य ऋण लेकर के आ गया है, तो फिर उसको क्या करेंगे, उसको जो है तीन नंबर में दे देंगे। तीन नंबर में जो है आज के बैठक में संतोषी देवी के द्वारा एचआरएफ का ऋण वापस किया गया, जिसका विवरण निम्न प्रकार है। तो यहाँ पर ही संतोषी देवी ऋण का प्रकार क्या लिख देंगे, एचआरएफ। मूलधन उसमें कितना जमा हुआ, एक हज़ार रुपया, ब्याज जो है पचास रुपया और कुल दस सौ पचास रुपया जमा, और बाकी जो उनके पास रह गया अब कितना रह गया, चार हज़ार रुपया, ठीक है। तो इसी प्रकार से जो है जो भी ऋण वापस आएगा सदस्य के द्वारा उसी प्रकार जो है आपको लिख लेना है। तो आप देख रहे हैं पाँच नंबर में एजेंडा था ऋण वापसी पर चर्चा, और पाँच नंबर के अंदर में एक दो तीन तरह का कॉलम उस दिन समूह के बैठक में बनाया गया, जो इस तरह जो है सदस्य के द्वारा वापस किया गया। अब इस तरह अगर आप लिखिएगा तो कोई भी अगर आपका register चेक करेगा तो उसको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि उस बैठक में उस दिन कौन सी दीदी कितना ब्याज कितना मूलधन जमा किए हैं और कौन सा ऋण जमा किए हैं, icf किए हैं कि ccl किए हैं कि एचआरएफ का ऋण जमा किए हैं, जिससे आपको आगे भी कभी हिसाब करना हो तो आपको किसी प्रकार का कोई समस्या नहीं होगा। तो इस प्रकार लिखने से आपको कभी भी दिक्कत नहीं होगा।